हरे कृष्णा। तो आ रही है श्री कृष्ण जन्माष्टमी। तो बहुत सारे लोगों के बहुत सारे प्रश्न हैं, ये जन्माष्टमी जो स्पेशल डे है इसको कब बनाया जाए, कौन से दिन बनाया जाए, किस तरह से बनाया जाए। तो देखिए, इस बार जन्माष्टमी हर बार की तरह दो तिथियों में पड़ रही है, 6 सितंबर और 7 सितंबर। तो 6 सितंबर जो है उसमें सप्तमी तिथि रहेगी तीन बज के चालीस मिनट दोपहर के, तब तक ये सप्तमी तिथि चलेगी और फिर संध्या काल में अष्टमी तिथि लगेगी 6 तारीख को, और 7 तारीख को अष्टमी तिथि ऑलरेडी चल रही होगी और अष्टमी तिथि चार बज के चार मिनट संध्या काल में समाप्त हो जाएगी। तो इसमें ये समझने वाली बात है कि दो प्रकार के भक्त समाज है, एक है स्मार्त ब्राह्मण और एक है वैष्णव ब्राह्मण। तो जो स्मार्त लोग हैं वो लोग 6 तारीख को ही पूर्व वृद्धा जन्माष्टमी तिथि का व्रत आदि कर रहे हैं, लेकिन जो वैष्णव लोग हैं, जो वैष्णव पद्धति का पालन करते हैं, वैष्णव यानी जो श्री कृष्ण श्री विष्णु को अपना आराध्य इष्ट मान करके हरे कृष्ण महामंत्र की जपमाला करते हैं, इस्कॉन, गौड़िया वैष्णविज़म या किसी भी श्री संप्रदाय आदि संप्रदायों से पालन करते हैं, उन लोगों को अष्टमी तिथि को ही यानी कि जो वृद्धा यानी कि सूर्य उदय से पहले लगी हुई जो तिथि है उसी का ही पालन करना चाहिए। यानी कि 7 सितंबर को ही हम भक्त लोग, वैष्णव लोग अपना जन्माष्टमी व्रत का पालन करेंगे। जन्माष्टमी व्रत जो है शास्त्र में पद्म पुराण में बताया गया है कि इससे बढ़कर के राधा कृष्ण को ना तो कोई व्रत प्रिय है और ना ही वेदों में पुराणों में इससे अद्भुत कोई व्रत बताया गया है। एक जन्माष्टमी व्रत करने मात्र से 20 करोड़ एकादशी व्रत का फल प्राप्त होता है। शास्त्र में बताया गया है कि 7 जन्मों में किए गए जितने भी पाप हैं उनको एक ही व्रत में समाप्त किया जा सकता है। शास्त्र ब्रह्म वैवर्त पुराण आदि में वर्णन आता है कि अगर कोई व्यक्ति जन्माष्टमी के दिन अन्न ग्रहण करता है तो वो व्यक्ति अपने जो जितने भी उसने 100 करोड़ जन्मों में पुण्य किए होंगे उनका वो नाश कर लेता है, एक ही दिन में सब नष्ट हो जाएंगे। और उसे 100 से अधिक ब्रह्म हत्या करने का यानी जीव हत्या करने का पाप उसको लगता है।
शास्त्रों में कहते हैं कि यो नरो अश्नाति मूढ़ात्मा जयंती वासरे द्विजः महानरकम शनाति यथा चा हरिवासरे। जो मूर्ख कृष्ण जन्म के दिन यानी जन्मअष्टमी के दिन भोजन करता है, अन्न खाता है, उसको उसी तरह से नरकों में जाना पड़ता है जैसे एकादशी के दिन जो व्यक्ति गलती से भी राई के बराबर भी अन्न ग्रहण कर ले तो उसको पाप लगता है, नरक में जाना पड़ता है। वैसा ही फल जन्माष्टमी के दिन अन्न खाने से व्यक्ति को मिलता है। तो जितने भी ग्रंथ हैं उन सब में अन्न खाने को मना किया गया है कि हम जन्माष्टमी के दिन अन्न ना तो बनाएं ना तो खाएं, हमें सारा दिन उपवास करना चाहिए। उपवास यानी कि भगवान के नज़दीक वास करना। अब दो तरह के इसमें प्रश्न आते हैं कि जो भक्त लोग हैं वो मंदिरों में जन्माष्टमी के दिन जाते हैं, अभिषेक करते हैं, है ना, मंदिर में कार्यक्रम में सहयोग करते हैं, तो वो लोग अपने घर के निजी विग्रहों की सेवा कैसे करें? तो उन लोगों को ये समझना चाहिए कि जब कोई केंद्र या कोई मंदिर जन्माष्टमी आयोजन कर रहा है बड़े स्तर पर, तो उस समय आप अपने ठाकुर जी को बोल सकते हैं कि ठाकुर जी चलिए आज मंदिर में सब लोग मिलकर के, भक्त लोग मिलकर के जहाँ कीर्तन कथा है वहीं पर आपका अभिषेक आदि किया जाएगा, वहाँ हम जन्माष्टमी मनाएंगे। तो इस प्रकार से आप बोल सकते हैं। जैसे भगवान भी कहते हैं मैं कहाँ वास करता हूँ, यत्र गायन्ति मद भक्ताम तिष्ठामि तत्र नारद। नारद में वहाँ रहता हूँ जहाँ मेरे भक्त मेरा गायन करते हैं। अब मंदिर में लोग हज़ारों लाखों लोग कीर्तन कर रहे होते हैं, वहाँ ठाकुर जी होते हैं और वहाँ उनका अभिषेक आप करें तो आपको वही फल मिलेगा। तो अपने घर के निजी ठाकुर को आप या तो सुबह या फिर एक दिन पहले या फिर एक दिन बाद आप उनका अभिषेक कर सकते हैं। लेकिन अगर आप मंदिर नहीं जा रहे हैं और आप घर पे ही हैं तो आपको रात्रि के 12 बजे का इंतज़ार करना चाहिए और रात को 12 बजे या 11:30 बजे शुरू कर दें और भगवान का पंचामृत से अभिषेक करें। पंचामृत में 5 गव्य पदार्थ, दूध, घी, दही, शहद, गंगाजल, तुलसी दल, इन सभी पदार्थों को मिलाकर अन्य पदार्थ भी लगा सकते हैं, जैसे कई प्रकार के फलों के रस, ड्राई फ्रूट्स आदि का पेस्ट बना कर के इन सब से भगवान का अभिषेक किया जा सकता है। फिर भगवान को 12 बजे तक जब ये अभिषेक पूर्ण हो जाए, गंगा जल से स्नान कराकर शुद्ध पूर्ण रूप से सारी चिकनाई को हटा करके उनको कपड़े वस्त्र आदि से उनको सुखा करके नवीन वस्त्र, नए वस्त्र पहना करके श्रृंगार करके उनकी आरती की जाए। और फिर 12:30 जब रात के बज, बज जाएं तो पूरे दिन जिन लोगों ने व्रत किया है वो लोग चरणामृत पान करके उस व्रत को खोलते हैं। लेकिन ध्यान देने वाली बात, अन्न अभी भी नहीं खाना है। तो कुछ लोग निर्जल रखते हैं, वो लोग जूस वगैरह, दूध वगैरह पी करके व्रत को खोलते हैं। जो लोग अपनी यथाशक्ति निर्जल नहीं रख सकते हैं, जल पी करके या दूध पी करके पूरा व्रत करते हैं, वो लोग रात्रि काल में कूटू, साबूदाना या जिस प्रकार एकादशी में फल लेते हैं, आलू टिक्की या जो भी आलू से बने पदार्थ जो प्रसाद के भोग लगे हुए होते हैं उसे पान कर सकते हैं, लेकिन अन्न हम नहीं खाते हैं। कुछ लोग रात्रि में बारह बजे अन्न खा लेते हैं, वो अन्न खाना गलत है। और कुछ लोग सुबह उठकर सूर्योदय के बाद अन्न खा लेते हैं, लेकिन हम जो गौड़ीय वैष्णव हैं, जो इस्कॉन को फॉलो करते हैं, हमारे महान आचार्य, फाउंडर आचार्य Srila Prabhupada, his divine grace AC Bhakti Vedanta Srila Prabhupada ji का जन्म उत्सव, नंद उत्सव होता है। नंद उत्सव यानी भगवान श्री कृष्ण का नंद गांव में जन्म, उस दिन उनका जन्म है, तो उनका बारह बजे तक व्रत होता है। तो इस्कॉन के भक्त पूरी जन्माष्टमी में व्रत रखते हैं और अगले दिन भी वो व्रत उनका चलता रहता है, कंटिन्यू रहता है। और बारह बजे दोपहर के, यानी कि इस बार आठ सितंबर के बारह बजे जब श्रील प्रभुपाद जी का अभिषेक हो जाता है, उसके बाद ही अन्न ग्रहण करते हैं भक्त लोग। तब तक लोग फल खा सकते हैं, कूटू खा सकते हैं, एकादशी में जो भी भोजन बनाते हैं वो सब साबूदाना, मखाना, मूंगफली आदि खा सकते हैं, लेकिन अन्न दोपहर के बारह बजे। जो लोग श्रील प्रभुपाद जी के मूवमेंट में नहीं हैं या उतने प्रगाढ़ता से पालन नहीं कर पा रहे हैं, वो लोग सूर्योदय के बाद अन्न ग्रहण कर सकते हैं, लेकिन रात को बारह बजे अन्न नहीं खाना होता है। तो इस प्रकार से इस एकादशी सौ बीस करोड़ एकादशियों का समूह प्रदान करने वाला ये व्रत जन्माष्टमी व्रत है। इस व्रत में अधिक भगवान का श्रवण कीर्तन करें, शास्त्र पढ़ें, भगवान की कृष्ण कथाओं को पढ़ें, बच्चों को कृष्ण कथाएं सुनाएं, अपने घर में कृष्ण वातावरण रखें। जो लोग कृष्ण जन्माष्टमी का व्रत करते हैं, आरती करते हैं, भगवान को प्रणाम करते हैं, भगवान के नवीन वस्त्र पहनाते हैं, भगवान की आरतियां गाते हैं, कीर्तन करते हैं, अधिक संख्या में जप करते हैं, श्रवण करते हैं, कथा पढ़ते हैं और पूरे परिवार को पढ़ाते हैं, ऐसे लोगों के घर में सदा कृष्ण भक्ति का माहौल रहता है, भगवान की पूरे वर्ष आशीर्वाद बना रहता है, कलह खत्म होते हैं, बच्चे परिवार संस्कारी बनते हैं, हर गलत प्रकार की वस्तुओं से दूर रहते हैं। तो कोशिश करनी चाहिए कि इस व्रत को हम पूरी श्रद्धा मनोयोग से बनाएं। सात सितंबर को वैष्णव लोग बनाएंगे। सात सितंबर की रात के बारह बजे तक वेट करते हैं और बारह बजे के बाद ही वह अपने प्रसाद को ग्रहण करते हैं। दिन में हल्का फुल्का हम अल्पाहार कर सकते हैं, जैसे कुछ फल खा लिया, कुछ आलू खा लिए, और अगर कर सकते हैं तो केवल दूध पर, कर सकते हैं तो केवल जल पर, कर सकते हैं तो निर्जल, जैसी यथाशक्ति हो करना चाहिए। पर मुख्य हरिनाम संकीर्तन, हरिनाम का जाप, कथा कीर्तन, नए लोगों को प्रचार, भक्तों की सेवा, ये सब करना जन्माष्टमी का मूल मकसद है। इसको भूलना नहीं चाहिए। कुछ लोग इसको बड़ी सरलता से हॉलीडे बना कर के घर में न्यूज़ चैनल में न्यूज़ देखकर, पिक्चर देख कर के काट देते हैं। ये बहुत ही बड़ा दुर्भाग्य है कि अद्भुत भगवान श्री कृष्ण जो ब्रह्मा जी के एक दिन में केवल एक बार, यानी कि एक हज़ार चतुर्युगियाँ जब गुजर जाती हैं, तब भगवान एक बार श्री कृष्ण, कृष्णस्तु भगवान स्वयं प्रकट होते हैं, जन्म लेते हैं। भगवान के जितने भी जितने भी व्रत हैं, उन सभी व्रतों में जन्म शब्द नहीं आता है। जैसे रामनवमी, नरसिंह चतुर्दशी, वामन द्वादशी, ये सब चीज़ों में जन्म नहीं आता है। लेकिन कृष्ण जन्माष्टमी, क्योंकि कृष्ण ही का केवल जन्म होता है और वो जन्म दिव्य जन्म है, इस दिव्य जन्म को बनाएं, जन्माष्टमी उत्सव को व्यर्थ ना करें, इसको अद्भुत तरीके से स्मरण करें भगवान श्री कृष्ण का ज़्यादा से ज़्यादा कि श्री कृष्ण मेरे लिए, मुझ पर कृपा करने के लिए, मेरे जैसे अधम जीव के लिए ब्रह्मा जी के एक हज़ार चतुर्युगी जब बीतती है, एक चतुर्युगी तैंतालीस लाख बीस हज़ार वर्षों की होती है, उसमें एक बार एक हज़ार से जब गुणा कर दें, उसमें एक बार श्री कृष्ण स्वयं भगवान आते हैं और वो भगवान अभी पाँच हज़ार साल पहले द्वापर युग में आए थे और उन्हीं का जन्म दिवस हम मना रहे हैं। अपने घर के बच्चों का बर्थडे बनाते तो कितना उत्साह होता है। श्री कृष्ण अखिल ब्रह्मांड नायक जो है स्वयं भगवान वो आ रहे हैं, तो हमें बड़े उत्साह के साथ इस व्रत को बनाना चाहिए। हरे कृष्णा।